Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. तो आज का जो वीडियो है वो स्पेशली REET की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए है। तो यहाँ पर आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम तैयारी करें कि एक बार में तैयारी करके 130 प्लस मार्क्स जो है वो हम लेकर आ सकें, 130 प्लस मार्क्स लेकर आ सकें। कौन सी बुक जो है पढ़ें हम, एनसीईआरटी पढ़ें या आरबीएससी पढ़ें, तो सारे कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएंगे। आज वीडियो जो है स्टार्टिंग से एंड तक बहुत अच्छे से देखना है, जिससे कि सभी बातें समझ में आ सकें। जो लोग वीडियो को अधूरा देखते हैं तो अधूरा ज्ञान जो है वो कभी भी काम में नहीं आता है। तो कैसे तैयारी करेंगे हम REET की कि एक बार में ही हमारी तैयारी ऐसी हो जाए कि हम मार्क्स इतने अच्छे लेकर आ सकें और फिर दोबारा से हमें तैयारी ना करनी पड़े। क्योंकि जो बच्चे अभी एग्ज़ाम हुआ था REET 2021 का और जिनके मार्क्स जो हैं 120 से भी कम रह गए हैं, तो उन लोगों को ये पछतावा हुआ होगा कि हम जो है उन बुक्स को फॉलो करते जिससे कि हमारी तैयारी अच्छी होती और हमारे भी उतने ही मार्क्स आते जो कि दूसरे स्टूडेंट्स के आए हैं। बहुत सारे बच्चों के सटीक तैयारी करने की वजह से 130 जो है मार्क्स आए भी हैं, ठीक है, और उससे अधिक मार्क्स जो है वो लेकर भी आए हैं। तो कैसे हम तैयारी करें, कौन सी हमारी कमियां रही हैं और उन कमियों को हम दूर करें। और जो बच्चे बिल्कुल नए हैं, जिन्होंने अभी तक तैयारी नहीं की है, जिन्हें नहीं पता है कि हम कौन सी बुक का सहारा लें, कौन सी गाइड पढ़ें, ऐसा उनके माइंड में जो है ये सभी बातें इस वक्त आती हैं। तो ये चीज़ तो आप लोगों को पता लग ही चुकी है कि आगामी REET 2022 में 20,000 वैकेंसी के लिए घोषणा जो है वो की जा चुकी है, नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है। इसकी आप बिल्कुल चिंता ना करें, क्योंकि पढ़ाई करने वाले बच्चे के लिए एक छोटा सा क्लू ही काफी होता है कि हाँ एग्जाम जो है वो होगा और हम लोगों को केवल एक ही पद चाहिए और जिसमें हम लोग खरे उतर सकें और हम जॉब ले सकें। क्योंकि बार-बार उसी चीज को तैयारी करना, उसी चीज को पढ़ना बहुत ज्यादा परेशानी वाला विषय हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस बुक को आप फॉलो करेंगे जिससे कि आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ सकें। तो सबसे पहले देखिए, REET में दो पेपर होते हैं, एक लेवल 1 वालों का और एक लेवल 2 वालों का। तो जिन बच्चों ने बीएसटीसी की है वो एग्जाम देते हैं लेवल 1 का, और जिन बच्चों ने बीएड किया है वो देते हैं लेवल 2 का एग्जाम। तो यहाँ मैं दोनों को लेकर ही चलूंगी कि दोनों लोग कैसे तैयारी कर सकते हो, ठीक है, लेवल 1 वाले भी और लेवल 2 वाले भी, कौन सी बुक जो है पढ़नी है। तो सबसे पहले जो कंफ्यूजन रहता है दिमाग में बच्चों के कि हम बुक जो है एनसीईआरटी पढ़ें या आरबीएससी पढ़ें। हालांकि अभी तक कई बच्चों के यही कंफ्यूजन है कि एनसीईआरटी बुक्स कौन सी हैं या आरबीएससी बुक कौन सी है। तो देखिए, लास्ट ईयर से पहले जो बुक्स चल रही थी स्कूल में, वो थी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक, जिन्हें आप आरबीएससी की बुक कहते हो। और वर्तमान में चल रही है एनसीईआरटी की बुक के साथ में हमारा राजस्थान बुक, ये वर्तमान में चल रही है एनसीईआरटी के साथ हमारा राजस्थान। अब इन दोनों बुक को ही पढ़ें जब हम एग्जाम क्रैक कर पाएंगे, या इनमें से कोई एक बुक पढ़ें। तो कई बच्चे क्या करते हैं, आरबीएससी को भी पढ़ना चाहते हैं और एनसीईआरटी जो नई चल रही है उसको भी पढ़ना चाहते हैं। या कई बच्चे ऐसे करते हैं कि पुरानी जो है उसको भूल जाओ और केवल नई जो चल रही है उनको ही ध्यान में रखें। तो मैं जो बताऊंगी वो आपको बहुत ध्यान से सुनना है और जिन्होंने बार-बार जिनको कंफ्यूजन होता है उनको आगे जाके कंफ्यूजन ना हो। तो लेवल वन हो या लेवल टू हो, बुक के बारे में आपको ये पता रहना चाहिए कि जो आपकी आरबीएससी की बुक चल रही थी लास्ट ईयर से पहले, तो आपके सिलेबस में दिया हुआ है कि आपको इन्हीं बुक को पढ़ना है। ठीक है, एक बात तो ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है। ठीक है, दूसरी, जो वर्तमान में एनसीईआरटी के साथ हमारा राजस्थान बुक चल रही है स्कूल में, उसमें से आप लोग पढ़ेंगे हमारा राजस्थान, यानी आरबीएससी के साथ हमारा राजस्थान बुक आपको पढ़नी है। और जिनके पास ज्यादा टाइम रहता है वो लोग एनसीईआरटी बुक जो है वो पढ़ सकते हैं, हालांकि बच्चों के पास इतना टाइम नहीं बचता है। तो सिंपल सी बात यही है जो कि मैं आपको बता रही हूँ कि आरबीएससी की बुक जो कि लास्ट ईयर से पहले चल रही थी स्कूलों में, वही बुक आप जो है मार्केट से लेकर आए और वर्तमान की जो हमारा राजस्थान बुक चल रही है इसको आपको फॉलो करना है। ये जो दो बुक हैं ये आप पढ़ेंगे, जो भी एसएसटी के बच्चे हैं, जो भी लेवल वन में ईवीएस के बच्चे हैं, ठीक है, ईवीएस वाले बच्चों को भी पढ़ना है हमारा राजस्थान, एसएसटी वाले बच्चों को भी पढ़ना है हमारा राजस्थान। तो लेवल वन और लेवल टू दोनों ही पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए जो लेवल वन के बच्चे हैं वो पढ़ेंगे आरबीएससी की क्लास थर्ड से लेकर और क्लास एट्थ तक की सभी बुकें, ठीक है, चाहे वो मैथ की हो, चाहे वो ईवीएस की हो, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, पढ़नी है आपको क्लास थर्ड से लेकर और क्लास एट्थ तक की बुकें। दूसरी बात करते हैं हम लेवल टू वाले बच्चों के लिए, तो उनको हमारा राजस्थान बुक पढ़नी है सिक्स से टेन तक की। वहीं जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो बुक चल रही थी पहले, वो पढ़नी है आपको सिक्स से लेकर टेंथ तक, एसएसटी के लिए, हिंदी के लिए, इंग्लिश के लिए या संस्कृत के लिए। और साइंस मैथ वाले बच्चों को भी यही बात है कि उनको छठवीं से लेकर दसवीं तक की किताबें पढ़नी है। जिन सब्जेक्ट में आप लोग तैयारी कर रहे हो तो वही बुक जो है आपको पढ़नी है सिक्स से लेकर टेंथ तक की।
तो कई बच्चे बोल रहे होंगे कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ की भी पढ़ें क्या? ग्यारहवीं और बारहवीं की बुक केवल और केवल आपको मनोविज्ञान के लिए पढ़नी है, साइकोलॉजी के लिए पढ़नी है, लेवल वन और लेवल टू दोनों को, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए यदि निचोड़ निकाला जाए कि कौन सी बुक पढ़नी है, तो बिल्कुल माइंड में ये चीज बिठा लो अच्छे से कि आप लोगों को आरबीएससी जो पुरानी बुक है वह सिक्स से टेन तक की पूरी पढ़नी है हर सब्जेक्ट के लिए, और मनोविज्ञान के लिए केवल ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़नी है, ठीक है। एसएसटी के जो बच्चे हैं जो कहते हैं कि हमें इतिहास जो है वो ग्यारहवीं बारहवीं का भूगोल पढ़ना है, तो वो पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। आप लोग REET का एग्जाम दे रहे हो, टेंथ क्लास के बाद जो है वो आपको एसएसटी के लिए पढ़ने की जरूरत नहीं है। सिक्स से टेंथ तक पढ़, पढ़ लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए, इतना ही आप लोगों के लिए काफी है। मन में बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है कि ग्यारहवीं बारहवीं हम पढ़ें, क्योंकि कई बच्चे जो हैं वो क्या करते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं, REET का एग्जाम नहीं पीएचडी करना चाहते हैं। तो केवल मैं REET की बात कर रही हूँ, REET यदि क्वालिफाई करना है तो सिक्स से लेकर टेंथ तक की बुक को ही पढ़ना होगा। और साइकोलॉजी के तीस नंबर के लिए आप क्या करेंगे, ग्यारहवीं और बारहवीं की जो बुक है पढ़ेंगे, जो कि स्कूल में चल रही है, ठीक है। तो देखिए आपका जो पेपर होता है लेवल वन का हो लेवल टू का हो, डेढ़ सौ मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर लेवल टू की यदि बात करें तो 60 मार्क्स का एसएसटी का आता है, वहीं पर मैथ साइंस के बच्चों का भी 60 मार्क्स का ही आता है। तो इन बुक्स को ही आपको पढ़ना है। तो इन 60 मार्क्स में से कैसे 60 में से 60 ही नंबर लाने हैं, तो उसके लिए आपको इन बुक को पढ़ना पड़ेगा। बुक को ऐसे पढ़ना है आपको, हर एक लाइन जो है वो आपको रटी होनी चाहिए। जो भी बच्चों ने एग्जाम दिया था अभी REET 2021 का, तो उन लोगों को काफी टाइम मिला, लेकिन फिर भी बच्चे कंफ्यूजन में रहे कि क्या हम कोई गाइड खरीद लाएं अंत में, तब भी मैंने उन लोगों को मना किया था। एग्जाम देने के बाद उनको मेरी बात जो है वो बहुत अच्छे से सही लगी, सटीक लगी कि मैम ने जो कहा था वही हमने किया और हमने 130 प्लस मार्क्स जो है वो लिए भी हैं। तो ऐसा ही आपको बिल्कुल अच्छे से विश्वास करते हुए चलना है, भरोसा करना है, ठीक है, बिल्कुल भटकना नहीं है कौन सी बुक जो है वो हम खरीद कर लेकर आएंगे। तो देखिए डेढ़ सौ मार्क्स का आपका क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन पेपर होता है, जिसमें से साठ मार्क्स जो हैं वो आपके सब्जेक्ट के आते हैं, जैसे कि एसएसटी जिसका सब्जेक्ट है उसके साठ मार्क्स के आते हैं, साइंस मैथ वालों के साठ मार्क्स के आते हैं, और वहीं पर ईवीएस और मैथ जो है लेवल वन वालों का, तो उनका भी साठ मार्क्स का आता है, ठीक है। तो ये तो हो गई साठ मार्क्स की बात। उसके बाद साइकोलॉजी जो है तीस नंबर की आती है, तो वो आप ग्यारहवीं बारहवीं की बुक पढ़ेंगे और वो भी बुक ही पढ़नी है आपको जो स्कूल में चल रही है, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक या फिर जो अभी वर्तमान में चल रही है वह ग्यारहवीं बारहवीं की बुक।
उसे ही आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद दो लैंग्वेज आती है, 30 नंबर हिंदी और 30 नंबर इंग्लिश। तो उसके लिए भी मैं यही सजेस्ट करूंगी कि हिंदी के लिए आप लोग 6 से 10 तक की जो हिंदी व्याकरण चल रही है वही पढ़ें, लेवल 1 वाले और लेवल 2 वाले। और वहीं पर जिनका इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट है तो वो लोग भी पढ़ेंगे 6 से 10 तक ही बुक, ठीक है। फिर बचती है आपकी शिक्षण विधियां। तो मानिए इन बुक को पढ़ने के बाद आपको अलग से शिक्षण विधियों की कोई भी बुक लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है, बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ती है। और जैसे एग्जाम आने का टाइम होता है तो मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर इतने ज़्यादा करवा देती हूँ, इतने ज़्यादा करवा देती हूँ कि आप लोगों को कोई भी अलग से गाइड बुक इसकी कोई भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो सबसे पहले तो अपना जो है टाइम मैनेजमेंट जो है उसे करिए सही। यदि आप लोग ये सोचते हैं कि हम लोग जो है पूरे दिन में केवल 1 या 2 घंटे या 3 घंटे पढ़कर ही क्रैक कर लेंगे, तो ऐसा संभव नहीं है, बिल्कुल संभव नहीं है। अब आप लोगों के दिमाग में एक ही चीज रहनी चाहिए, यदि वाकई में आप लोगों को जॉब चाहिए तो हमारे लिए पढ़ाई से बढ़कर कुछ भी नहीं है, चाहे वो मैरिड हो चाहे वो अनमैरिड हो, दोनों के लिए यही चीज है। टाइम तो आपको निकालना पड़ेगा, जॉब आपको लेनी है तो तैयारी भी आपको ही करनी पड़ेगी। यहाँ पर बच्चों के माइंड में बहुत सारी जो है ऐसी स्थितियां आ जाती हैं, यही समझ में नहीं आता है कि बुक कौन सी लाएं, मार्केट में बहुत सारी बुक मिल रही हैं, ठीक है, प्रॉपर तरीके से गाइड करने वाला कोई नहीं है। तो ये चीज आप बहुत अच्छे से जानिए कि मेरी इस बात को आप लोग फॉलो करिए, मानिए, इन बुक्स को लेकर आइए 6 से 10 तक की बुक, और इनको आप पढ़ना स्टार्ट करिए। अभी आप लोगों के पास काफी टाइम है। फिर बाद में आप लोग जो हैं जिनके पास टाइम नहीं रहता है, फिर आप लोग परेशान होते हैं कि हम कहाँ से पढ़ें, ठीक है। तो उस, उसके बाद सटीक अध्ययन सामग्री जो कि मैंने आपको बता दी है कि टाइम मैनेजमेंट करके कि हमें इतने घंटे में इतनी चीजें पढ़नी है या हमें शाम के टाइम जो है रिवीजन करनी है, किस तरीके से हम लोग जो है अपना काम भी कर सकें जो हम डेली करते हैं और उसके साथ पढ़ाई जो है वो हम कैसे करें, तो ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है। तो टाइम टेबल जो है वह भी वीडियो में आप लोगों को लेकर आऊंगी कि किस तरीके से बच्चे जो है ग्यारह-ग्यारह घंटे, दस-दस घंटे जो है पढ़ते हैं और फिर जो है मार्क्स इतने अच्छे लेते हैं, 130, 135 मार्क्स लेते हैं कि उन्हें बाद में यही जरूरत नहीं पड़ती है सोचने की कि हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। बिल्कुल बेफिक्र होकर बैठते हैं और एक बार में ही क्रैक कर लेते हैं। बार-बार चीजों को पढ़ने से परेशानी होती है, तो आप लोगों को एक ही काम करना है कि एक ही बार पढ़ना है। तो जिन बच्चों ने मेरी बात सुन ली थी तो उन बच्चों के बहुत अच्छे मार्क्स हैं और वो लोग जो हैं जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं फॉर्म वगैरह निकले हुए हैं जिसमें आप लोग फॉर्म भरेंगे और उसके बाद आप लोगों का सीधा सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यही आप लोगों को भी करना है। जो नए बच्चे हैं, अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है तो आप लोग तैयारी जो है वो अभी से ही शुरू कर दीजिए। इन चीज़ों को बिल्कुल बाहर निकाल कर फेंकिए कि हमें तो उससे मिलना है या हमें तो इस चीज़ की तैयारी करनी है पढ़ाई से हटकर, क्योंकि सारी चीज़ें जो है यहीं पर सब रह जाती हैं। जब हम फेल हो जाते हैं एक मार्क्स से, आधे मार्क्स से, तो कोई ये नहीं पूछता है कि कितनी देर तक पढ़ाई की, कितने घंटे तक पढ़ाई की। उनका यही बोलना होता है कि पढ़ाई की होती तो ऐसा नहीं हुआ होता, ठीक है। तो इस तरीके से पढ़ाई नहीं करनी है कि एक नंबर से रह गए, दो नंबर से रह गए, क्योंकि जो रह गया वो तो रह गया, उसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकलता है। सॉल्यूशन जब होता है जब आप लोग उस चीज को नहीं पकड़ते हो, तो पकड़ना आपको अभी से ही है। तो क्या करना है आपको, मैंने आपको बता दिया कि rpsc की बुक पढ़नी है, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक, यदि आप REET को अच्छे से क्रैक करना चाहते हो। 90 नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं होती है, हर कोई लेकर आ जाता है, लेकिन 90 नंबर से भी आपका कुछ नहीं होने वाला। आप लोग 120, 130 मार्क्स लेंगे तभी आप लोग जो है वो जॉब ले सकते हो। वैसे भी आप लोग चाहे कितने भी वैकेंसी हो, 20,000 हो, 10,000 हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपको तो केवल एक पद चाहिए होता है। तो आप वो केवल अपना एक पद लेने के लिए तैयारी करोगे, ठीक है। ऐसा दिमाग में सोचकर चलना है, फुल मोटिवेशन के साथ काम करना है, बिल्कुल हताश नहीं होना है। जो लोग अभी रह गए हैं, जिनके कम मार्क्स हैं, जिनको डाउट है, वो लोग तैयारी शुरू कर दें। तो ये चीज आप लोगों को मैंने आप बताई है, ठीक है। तो बुक जो है वो आप लेकर आए। हालांकि हमारा राजस्थान की जो बुक है जिसमें सिक्स क्लास, सेवन्थ क्लास और एट्थ क्लास जो है वो यूट्यूब पर चल रही है, और उसके जो बनाए हुए क्वेश्चन आंसर जो फॉर्मेट में वो भी मैं आप लोगों के लिए डेली लेकर आती हूँ। तो अभी जो है वो हम बुक पढ़ रहे हैं, इससे पहले सिक्स और सेवन्थ की बुक भी पढ़ ली है, क्वेश्चन आंसर भी हम लोगों ने कर लिए हैं। तो जो हमारे साथ रेगुलर रहेंगे तो उन लोगों को कोई नहीं रोक सकता है बहुत अच्छे मार्क्स लाने के लिए। 130 नहीं 140 मार्क्स जो है वो आप लोग लेकर आ सकते हो। ऐसा विश्वास रखिए और ऐसा भरोसा रखिए। तो जल्दी से ही तैयारी जो है वो स्टार्ट कर दीजिए। और कुछ ही दिनों में हम लोग rpsc की जो बुक है वह क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में स्टार्ट करने वाले हैं। तो जिन बच्चों ने लास्ट ईयर मेरे साथ में ही सारी बुकें जो है वो क्लियर कर ली थी, हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, पॉलिटी की और इकोनॉमिक्स की, तो सभी क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवाए थे, जिससे कि तैयारी इतनी अच्छी हो गई थी। बच्चों ने छः छः सात सात बार तो रिवीजन कर ली थी। टेस्ट मैंने इतना ज़्यादा ले लिए थे कि बच्चों के अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया था और एग्जाम हॉल में जाकर वो यही कह रहे थे क्वेश्चन पेपर बहुत ज़्यादा ईजी था।
तो ज़्यादा इजी उन्हीं को लगता है जो लोग तैयारी जो है वो सटीक तरीके से करते हैं। तो ये चीज़ मैंने आज आप लोगों को बताई है और आप लोग अभी से ही स्टार्ट हो जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.